हेलो नमस्कार दोस्तों, पूजा कंप्यूटर में आपका स्वागत है। मैं हरीश एक नए वीडियो के साथ उपस्थित हूँ। आज के वीडियो में बताएंगे दोस्तों, आपने बिहार में किसान पंजीकरण कराए हैं और आपका जो पावर्ती रजिस्ट्रेशन जो है वो खो गया है, तो आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं अपना रजिस्ट्रेशन। जो किसान रजिस्ट्रेशन किए हैं वो आप रसीद कैसे निकाल सकते हैं, इस वीडियो में आपको डिटेल्स बताएंगे कि आप कैसे पावती प्रिंट कर सकते हैं, किसान जो रजिस्ट्रेशन किए हैं उसका रसीद आप कैसे निकाल सकते हैं। इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप डिटेल्स आपको बताएंगे कि बहुत ही आसानी से आप अपना किसान पंजीकरण निकाल सकते हैं। मोबाइल नंबर से निकाल सकते हैं, आधार नंबर डाल के आप निकाल सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों एक ही रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको ससमय मिलती रहे। तो सिंपली आपको दोस्तों क्या करना है, इसका जो मेन वेबसाइट है D B T agriculture dot Bihar dot G O V dot in पे आपको क्लिक करना है। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा इस वेबसाइट को, जहां से आप जा सकते हैं इस वेबसाइट पे। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे पंजीकरण का ऑप्शन दिया गया है। पंजीकरण के लिए देखिए यहाँ पे पावती प्रिंट करें, जो आप किसान पंजीकरण कराए हैं उसका रसीद निकालना चाहते हैं तो यहाँ पे पावती प्रिंट करें, इस पे आपको सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो नया इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाएगा। देखिए यहाँ पे पंजीकरण पावती चाहते हैं या इनपुट सब्सिडी का रसीद आप प्राप्त करना चाहते हैं, तो अगर आप पंजीकरण पावती रसीद प्राप्त करना चाहते हैं तो इस पे क्लिक करेंगे। अगर आप इनपुट सब्सिडी का निकालना चाहते हैं तो इस पे क्लिक करेंगे। दोनों प्रोसेस हम आपको बताते हैं। चलिए पहले चलते हैं पंजीकरण पावती हम प्राप्त करना चाहते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको दो तरीकों से पंजीकरण पावती मिलेगा। पहला तो पंजीकरण संख्या से, जो आप किसान रजिस्ट्रेशन कराए हैं वो नंबर यहाँ पे आपको पास अगर है, रिकॉर्ड में है तो आप यहाँ पे डालेंगे, शो रिकॉर्ड बटन पे क्लिक करेंगे तो देखिए किसान पंजीकरण आ गया, कृषि विभाग बिहार सरकार पंजीकरण पावती। देखिए पूरा रसीद यहाँ पे आ गया, dbt हेल्पलाइन आ गया, नेम आ जाता है और यहाँ पे जो इसका पंजीकरण संख्या है वो आ गया, फादर नेम आ गया, मोबाइल नंबर आ गया और आधार नंबर यहाँ पे आ गया। तो इस तरह से दोस्तों आप पंजीकरण पावती प्राप्त कर सकते हैं। चलिए अब दूसरे ऑप्शन पे चलते हैं, जो हमारा पावती प्रिंट करें, इस पे गए, फिर यहाँ पे पंजीकरण पावती पे जाएंगे। देखिए दूसरा जो ऑप्शन दिया गया है आधार संख्या, आधार संख्या से भी आप पंजीकरण रसीद प्राप्त कर सकते हैं। चलिए यहाँ पे आधार नंबर इंटर कर देंगे और शो रिकॉर्ड बटन पे सिंपली क्लिक कर देना है। तो दो तरीकों से आप निकाल सकते हैं दोस्तों पंजीकरण। देखिए सेम टू सेम आ गया।
आधार नंबर से और पंजीकरण संख्या से आप किसान रजिस्ट्रेशन का रसीद निकाल सकते हैं। चलिए अब दूसरा ऑप्शन चलते हैं इनपुट सब्सिडी के लिए। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे इनपुट सब्सिडी और यहाँ पे दो तरीकों, देखिए यहाँ पे तीन तरीकों से इनपुट सब्सिडी आप निकाल सकते हैं। पहला तो हो गया पंजीकरण संख्या से, दूसरा आवेदन संख्या से, तीसरा आधार संख्या से। तो चलिए पहले निकालते हैं पंजीकरण संख्या से। जो भी इनपुट सब्सिडी के लिए आपने अप्लाई किया है वो आपका डिटेल्स यहाँ पे शो कर जाएगा। देखिए यहाँ पे इंटर आईडी किसान रजिस्ट्रेशन संख्या हम यहाँ पे डाल रहे हैं, शो रिकॉर्ड बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे रॉन्ग आईडी बता रहा है। चलिए आधार संख्या से हम अब करते हैं। आधार संख्या से हमने कोई इनपुट सब्सिडी के लिए लगता है अप्लाई नहीं किए हैं, इसलिए यहाँ पे रिकॉर्ड नहीं शो कर रहा है। देख लेते हैं आधार संख्या से, नहीं, हमने इनपुट सब्सिडी के लिए कोई अप्लाई करंटली नहीं किया है यहाँ पे, इसलिए यहाँ पे रिकॉर्ड नहीं शो कर रहा है। अगर आप इनपुट सब्सिडी के लिए अप्लाई किए होंगे तो आपका रिकॉर्ड यहाँ पे शो कर जाता है। हमने अप्लाई नहीं की है तो यहाँ पे कोई रिकॉर्ड नहीं है। तो दोस्तों आपने देख लिया कि आप दो तरीकों से पंजीकरण संख्या निकाल सकते हैं, इनपुट सब्सिडी का डिटेल्स अपना निकाल सकते हैं आधार संख्या से और मोबाइल नंबर से और रजिस्ट्रेशन संख्या से। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।